Hello everyone. Today we'll read the 10th chapter of class 9th from the book Beehive, Kathmandu, written by Vikram Seth. तो चलिए पढ़ते हैं चैप्टर को। बिफोर यू रीड, ये जो चैप्टर मैं थोड़ा सा आपको बता दूं कि इसमें उनकी एक विजिट जो है काठमांडू की, उसको उन्होंने डिस्क्राइब किया, उसका डिस्क्रिप्शन हमें इस चैप्टर में देखने को मिलेगा। चलिए before you read, do you like travelling? क्या आपको ट्रैवलिंग पसंद है? The writer Vikram Seth enjoys it very much. जो राइटर हैं इस चैप्टर के विक्रम सेठ, उनको ट्रैवलिंग बहुत ज़्यादा पसंद है, बड़ा इंजॉय करते हैं इसको। In his book Heaven Lake, उनकी जो एक बुक है Heaven Lake, it describes a long journey from China to India via Tibet and Nepal. तो उनकी एक बुक है हेवन लेक, जिनमें वो डिस्क्राइब करते हैं अपनी लंबी जर्नी चाइना से लेकर इंडिया तक की, और जो तिब्बत और नेपाल के रास्ते होते हुए वो इंडिया आए थे चाइना से। Have you heard of places like Ajmer Sharif, Madurai, Sanchi, Varanasi, Sarnath और हेलबिद? क्या आपने कभी सुना है ये जो प्लेसेस हैं अजमेर शरीफ के बारे में, मदुरई के बारे में, सांची, वाराणसी और सारनाथ और हेलबिद के बारे में क्या आपने कभी सुना है? Can you name some other places like this? और क्या आप इन्हीं की तरह कोई दो दूसरे प्लेसेस हैं उनके बारे में बता सकते हैं? ये सारे के सारे जो प्लेसेस हैं ये रिलीजियस प्लेसेस हैं। What do the surroundings of a holy place in your city look like? आपका जो शहर है उसमें कोई होली प्लेस है, कोई टेम्पल है, कोई मॉस्क्यू, कोई चर्च है, कोई गुरुद्वारा है, उसके चारों तरफ का एटमॉस्फेयर कैसा रहता है? Think about it as you read Vikram Seth's description of Kathmandu. तो आप जब इस चैप्टर को रीड करते चले जाएंगे, उनकी जो विजिट है उसका डिस्क्रिप्शन जब आप सुनते चले जाएंगे, रीड करते चले जाएंगे, पढ़ते चले जाएंगे, तो आप इसके बारे में भी सोचें। किसके बारे में? कि आपके शहर के अंदर, आपके सिटी में जो होली प्लेस है उसके चारों तरफ का एटमॉस्फेयर कैसा होता है। I get a cheap room in the centre of town and sleep for hours. तो अपनी जो काठमांडू की विजिट का जो डिस्क्रिप्शन वो दे रहे हैं उसकी शुरुआत वो यहाँ से कर रहे हैं कि I get a cheap room in the centre of the town and sleep for hours. मुझे एक सस्ता सा रूम मिल जाता है शहर के बीचों बीच, यानी कि शहर के बीच में मुझे एक सस्ता रूम मिल जाता है और मैं घंटों सोता हूँ फिर वहाँ पे। द नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, Mister Shah's son and nephew I visited with Mister Shah's son and nephew I visit the two temples in Kathmandu that are most sacred to Hindus and Buddhist. अगली जब सुबह आती है तो क्या करते हैं विक्रम सेठ, शाह जो है वहाँ के, जो मिस्टर शाह होता है कोई, उसका जो लड़का है और उसका जो नेफ्यू है उसके साथ ये दो जो टेम्पल्स हैं वहाँ के उनकी विजिट करते हैं, जो बहुत पवित्र माने जाते हैं हिंदुओं के लिए और जो बौद्ध, जो बुद्धिस्ट हैं, means the people who believe in Buddhism, जो बौद्ध धर्म को फॉलो करते हैं। तो ये दो टेम्पल्स में विजिट करते हैं, एक हिंदूज़ का है और दूसरा है बुद्धिस्ट्स का। At Pashupatinath outside which a sign proclaims entrance for the Hindus only.
अब ये पहला जो टेंपल है जिसमें विजिट करते हैं वो है पशुपतिनाथ का टेंपल, जिसमें बाहर लिखा हुआ है, प्रोक्लेम मीन्स क्या होता है, डिक्लेयर कर देना, घोषणा कर देना, entrance for the Hindus only. तो उस टेंपल पे कहीं बाहर ही लिखा हुआ है कि यहाँ पर सिर्फ जो एंट्री है वो किसको मिलती है, हिंदूज़ को, यानी कि Hindus are allowed to visit this temple. There is an atmosphere of febrile confusion. तो जब ये उस टेंपल में विजिट करते हैं तो ये क्या पाते हैं कि वहाँ का जो एटमॉस्फेयर है वो कैसा है, फेब्रिल कन्फ्यूजन का। अब फेब्रिल कन्फ्यूजन का मतलब क्या है, कंप्लीट कियोस, जहाँ पर पूरा अफरा अफरा तफरी का माहौल रहता है, यानी कि बसल बहुत आपको देखने को वहाँ पर मिलती है, शोर शराबा रहता है, अफरा तफरी रहती है, बहुत भीड़ भड़ाका जहाँ पर रहता है। Priests, hawkers, devotees, tourist, cows, monkeys, pigeons and dogs roam through the grounds. तो राइटर वहाँ देखते हैं कि वहाँ पुजारी थे, हॉकर्स थे, हॉकर्स मतलब फेरी वाले, डिवोटीज मीन्स भक्त लोग जो होते हैं, श्रद्धालु जिन्हें हम कहते हैं, टूरिस्ट जो विजिट करने के लिए आते हैं, काउज गाय, मंकीज बंदर, पीजन्स कबूतर एंड डॉग्स और कुत्ते रोम थ्रू द ग्राउंड्स, वो ग्राउंड में घूम रहे होते हैं। ये सारे के सारे जो लोग हैं ये ग्राउंड में घूम रहे होते हैं। We offer a few flowers. Offer का मतलब होता है जब आप कोई चीज़ चढ़ाते हैं, जैसे प्रसाद चढ़ाई या फूल चढ़ा दिया आपने, ठीक है, तो we offer आ, जैसे भेंट करते हैं आप, तो we offer a few flowers, हम कुछ फूल चढ़ा देते हैं मंदिर में। There are so many worshippers that are some people trying to get the priest's attention are elbowed aside by others pushing their way to the front. ये होता ही है जब आप किसी टेंपल में जाते हैं तो हर एक व्यक्ति वहाँ क्या करता है, वो अपना जो, जो पुजारी है, प्रीस्ट है, उसका ध्यान अपनी तरफ खींचना चाहता है। जैसे आपने देखा होगा कि बहुत सारे प्रीस्ट कोई पंख लेकर के रहता है, वो लोगों के सर को टच करते रहते हैं, ठीक है, किसी को माला दे देते हैं, फूल दे देते हैं, प्रसाद दे देते हैं। तो हर इंसान चाहता है कि वो प्रीस्ट का ध्यान मेरी तरफ आए। तो there are so many worshippers that some people trying to get the priest attention. तो बहुत सारे वर्शिपर्स वहाँ होते हैं और उनमें से कुछ लोग अपना प्रीस्ट का जो अटेंशन अपनी तरफ खींचने की कोशिश करते हैं। Are elbowed aside by others pushing, और जो दूसरे कुछ लोग हैं वो उनको क्या करते हैं, पुश करते हैं, कोहनी मारते हैं, उनको साइड करते हैं ताकि उनका रास्ता बन जाए, वो आगे जा पाएँ। आप princess of the Nepalese royal house appears, और उसके बाद क्या होता है कि जो राजकुमारी है, शाही पर, जो नेपाल का जो शाही फैमिली है, जो परिवार है, राजघराने की जो राजकुमारी है, वो वहाँ पर आती है। Everyone bows and makes way. तो जब कोई सेलिब्रिटी आती है, कोई प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, सीएम या कोई राजा, राजकुमार, राजकुमारी, इस तरीके से लोग आते हैं तो जो आम जनता है वो क्या करती है, वो रास्ता बनाती है इनके लिए, इनको रास्ता देती है और इनको प्रणाम करती है झुक करके। Everyone bows and makes way तो वहाँ पर भी जितने भी लोग थे सबने क्या किया, प्रणाम किया झुक करके उनको और उनके लिए रास्ता बनाया। By the main gate a party of saffron clad westerners struggle for permission to enter. अब जैसा कि वो जो टेंपल था उसमें सिर्फ हिंदू लोग थे वही अलाउड थे, बाकी जो हैं दूसरे जो रिलीजन के लोग थे वो अलाउड नहीं थे। तो वहाँ पर क्या होता है कि जो मेन गेट होता है टेंपल का, a party of saffron clad westerners, कुछ वेस्टर्न पीपल होते हैं, यूरोपियंस लोग होते हैं, और वो क्या कर रहे होते हैं, वो अंदर घुसने के लिए स्ट्रगल कर रहे होते हैं, कोशिश कर रहे होते हैं। वो तो एक पूरा पार्टी मतलब एक ग्रुप रहता है, वो सेफ्रन क्लैड, जिन्होंने सेफ्रन क्लैड का मतलब है जिन्होंने केसरिया रंग के वस्त्र पहन रखे थे, कपड़े पहन रखे थे। अब केसरिया रंग जो है the colour that belongs to the Hindus. तो by the main gate a party of saffron clad western struggle for permission to enter. अब वो परमिशन चाहते थे अंदर घुसने की, उसके लिए वो स्ट्रगल कर रहे थे मेन गेट पे। कौन? वेस्टर्न पीपल थे जो कपड़े कैसे पहन रखे थे, केसरिया रंग के। The policeman is not convinced that they are the Hindus. अब जो पुलिसमैन वहाँ पर होता है जिसकी गेट पे ड्यूटी होती है, वो कन्विंस नहीं होता, सहमत नहीं होता, वो इस बात को नहीं मानता कि ये लोग जो है हिंदूज हैं, क्योंकि only Hindus are allowed to enter the temple, क्योंकि उस टेम्पल में सिर्फ हिंदूज जो थे वही अलाउड थे। अब fight breaks out between two monkeys. तो उसके बाद राइटर देखते हैं कि वहाँ पर दो बंदर हैं, उनके बीच में एक झगड़ा हो जाता है। वन चेसिस द अदर, एक दूसरे का पीछा करता है। वो जंप्स ऑन टू अ शिवलिंगा, जो जा करके शिवलिंग पे जंप कर देता है। Then runs screaming around the temple, और उसके बाद वो चीखता चिल्लाता मंदिर में घूमता है। And down to the river, और फिर नीचे द होली बागमती, और उस टेंपल के नीचे बागमती जो पवित्र नदी है वो बह रही होती है, वो नीचे उस नदी की तरफ चला जाता है। That flows below, जो नीचे बह रही है। जैसे आप देख सकते हैं ये टेंपल है ऊपर और नीचे ये सीढ़ियाँ आ रही है, यहाँ बागमती जो रिवर है वो फ्लो करती है। A corpse corpse is being cremated on its bank, और उसका जो बागमती का जो बैंक है, किनारा है, उस पर क्या हो रहा है, एक जो कॉप्स का मतलब क्या होता है, डेड बॉडी, कारकस जो होती है, उसको क्रीमेट किया जा रहा है, उसको उसका अंतिम संस्कार किया जा रहा है। Washerwomen are at their work, जो धोबिन है are are at their work, वो अपना काम कर रही है, मीन्स वो कपड़े धो रही हैं किनारे पर ही। एंड चिल्ड्रन बेद, और जो बच्चे हैं वो नहा रहे हैं। From a balcony a basket of flowers and leaves, old offerings and wilted, now wilted, is dropped into the river. अब विल्टेड मीन्स होता है जब चीज़ मुरझा जाती है। जैसे आपने देखा है कि फूल्स हैं, फ्लावर्स हैं या लीव्स हैं, वो क्या करते हैं, थोड़ी बाद बाद में वीदर हो जाते हैं वो, ठीक है, वो मुरझा जाते हैं। तो अब यहाँ पर जो है यही राइटर कह रहे हैं कि जो टेंपल की जो बालकनी थी वहाँ से एक बास्केट, एक जो टोकरी थी फूलों की भरी हुई और पत्तों की भरी हुई, वो गिराई जाती है, ड्रॉप की जाती है नदी में, जो कि जो फूल, जो जो फ्लावर्स हैं, जो ये लीव्स हैं वो विदर हो चुके हैं, विल्टेड हो चुके हैं, मुरझा चुके हैं। ऑफरिंग्स का मतलब भेंट चढ़ावा जिसे, तो जो मंदिर में फूल या पत्ते जो चढ़ाए गए थे अब वो जो मुरझा चुके हैं उनकी एक टोकरी भर करके नदी में बहा दी जाती है, गिरा दी जाती है। A small shrine half protrudes from the stone platform on the river bank. A small shrine, एक छोटा सा श्राइन क्या होता है? प्लेस फॉर वर्शिप, जहाँ पर पूजा की जाती है, ठीक है। श्राइन एक रिलीजियस प्लेस होता है जहाँ पर क्या किया जाता है? वर्शिप की जाती है, पूजा की जाती है। अ स्मॉल श्राइन तो आप कह सकते हैं एक छोटा सा टेम्पल, छोटा सा मंदिर, a religious place, half protrudes, आधा निकला हुआ, फ्रॉम द स्टोन प्लेटफॉर्म, वहाँ एक चबूतरा बना हुआ है और उस चबूतरों में, उस चबूतरे में क्या हो रहा है कि एक आधा, एक छोटा सा एक आधा हाफ टेम्पल निकला हुआ है, जो ऐसा लग रहा है कि हाफ उस चबूतरे के अंदर और हाफ बाहर निकला हुआ है। ऑन द रिवर बैंक, नदी के किनारे पर। व्हेन इट इमर्ज फुली, और लोगों का बिलीफ है, लोग, ठीक है ना, पीपल बिलीव, लोग ऐसा विश्वास करते हैं, उनका ऐसा बिलीफ है दैट कि व्हेन इट इमर्ज फुली, जब ये कम्प्लीटली इमर्ज हो जाएगा, बाहर निकल आएगा, यानी कि पूरा टेम्पल बाहर आ जाएगा, the goddess inside will escape, तो जो देवी है अंदर वो भी बाहर निकलेगी, जो देवी है वो भी बाहर निकल आएगी। एंड एस्केप का मीन्स वैसे बच के भाग जाना होता है, लेकिन यहाँ बच के भागना नहीं है, यहाँ इसका मतलब है कि कम आउट, बाहर आ जाएगी। And the evil period of the Kaliyug will end on earth, और जो धरती है उस पर जो कलयुग का जो पीरियड अभी चला हुआ है, यानी कि जो कलयुग का टाइम चला हुआ है, उसका फिर उस दिन अंत हो जाएगा। एट द बोधनाथ स्तूपा, अब देखिए राइटर यहाँ पर जो है सबसे पहले उन्होंने पशुपतिनाथ टेम्पल की विजिट की थी और उसका डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया है। उनको क्या देखने को मिलता है, कियोस्क देखने को मिलता है, अफरा तफरी का माहौल है, बसल देखने को मिलती है। तो कुल मिलाकर के दो जो मंकीज़ हैं उनकी फाइटिंग उनको देखने को मिलती है और उन्होंने काफ़ी डिस्क्रिप्शन टेम्पल का दिया है, नदी का दिया है। अब वो दूसरे टेम्पल की विजिट करते हैं जो बिलोंग किससे करता है, बुद्धिस्ट से, जिसका नाम है बोधनाथ स्तूपा। तो बोधनाथ स्तूपा की जब विजिट करते हैं, the Buddhist shrine of Kathmandu, जो कि बुद्धिस्ट एक रिलीजियस प्लेस है, यानी कि उनका टेम्पल है KATHMANDU में। देयर इज इन कॉन्ट्रास्ट, अब इन दोनों जो टेम्पल्स हैं, पशुपतिनाथ टेम्पल का जो एटमॉस्फेयर है और जो बोधनाथ स्तूपा का एटमॉस्फेयर, उनमें कॉन्ट्रास्ट है, विरोधाभास है, अ सीन ऑफ स्टिलनेस। अब उसके विपरीत यहाँ क्या मिलता है, यहाँ पर एक शांति मिलती है, क्वाइटनेस मिलती है, स्टिलनेस मिलती है। Its immense white dome is ringed. अब डोम मीन्स क्या होता है, डोम मीन्स होता है एक राउंड रूफ जो होती है, गोल गोल छत जो होती है, जैसे ताजमहल आपने देखा तो उसके ऊपर डोम जो बना हुआ है, that is called round roof. Its immense white, इसकी जो बड़ी विशाल वाइट डोम, जो सफ़ेद जो गुम्बद है, is ringed by a road, उसके चारों तरफ क्या है, रोड है, सड़क है।
Small shop stand on its outer edge और इसके जो आउटर एज है, बाहरी जो किनारे हैं, उन पे क्या है? छोटी छोटी दुकानें हैं। Many of these are owned by Tibetan immigrants जो तिब्बत के निवासी हैं, बहुत सारी जो दुकानें हैं वो वहाँ पर कौन चला रहे हैं? जो तिब्बत के निवासी हैं, क्योंकि तिब्बत के लोग जो हैं वो बिलीव किसमें करते हैं? बुद्धिज़्म में करते हैं, ठीक है? बौद्ध जो रिलीजन है, धर्म है, उसको वो फॉलो करते हैं। Felt bags Tibetan prints and silver jewellery can be bought here तो आप यहाँ पर फेल्ट बैग्स खरीद सकते हो, तिब्बतन प्रिंट्स खरीद सकते हो, सिल्वर ज्वेलरी खरीद सकते हो। देर आर नो क्राउड्स वहाँ कोई भीड़ भड़ाका नहीं था। अब ये जो राइटर कह रहे हैं कि उस टेंपल में मैंने क्राउड नहीं देखा, भीड़ नहीं देखी वहाँ पे। This is a heaven heaven means होता है सेफ़ प्लेस एक सुरक्षित जगह। This is a heaven of quietness ये बिल्कुल शांत था और ये बिल्कुल एक सेफ़ जगह थी। In the busy streets around अगर वो कह रहा है कि चारों तरफ़ हम लोग देखें तो चारों तरफ़ क्या है? बिज़ी स्ट्रीट्स थी। इस टेंपल के चारों तरफ़ क्या थी? बिज़ी स्ट्रीट्स थी, जहाँ पर बहुत ज़्यादा हसल बसल थी, भीड़ भड़ाका था, रश था, क्राउड था। लेकिन इस टेंपल में क्या था? ये बड़ा शांत था, बिल्कुल सुरक्षित ये जगह थी। तो Kathmandu is vivid mercenary religious with small shrines to flowers adorned deities along the narrowest and the busiest streets. तो नैरोएस्ट का मतलब क्या होता है? कंजस्टेड, संकीर्ण। बिजिएस्ट मीन्स जो बहुत ज़्यादा व्यस्त हैं। अडोर्न का मतलब क्या होता है? सजा हुआ। और फ्लावर मीन्स फूल, फूलों से सजा हुआ। डियटीज मीन्स देवता। विविड मीन्स जीवन से भरा हुआ। मर्सनरी मीन्स व्यापारिक, रिलीजियस धार्मिक, स्मॉल श्राइन्स छोटे छोटे जहाँ मंदिर है। तो काठमांडू जो है जीवन से भरा हुआ व्यापारिक धार्मिक स्थान है, जिसकी तंग एवं व्यस्त गलियों में छोटे छोटे मंदिर हैं जो फूलों से सजे हुए देवी देवताओं को समर्पित हैं। विद फ्रूट सेलर्स, और वहाँ पर फ्रूट सेलर्स भी हैं, फ्लूट सेलर्स भी हैं, हॉकर्स ऑफ पास्ट पोस्ट कार्ड, और वहाँ जो पोस्ट कार्ड बेचने वाले भी हैं, शॉप्स सेलिंग्स वेस्टर्न कॉस्मेटिक्स, और वो दुकान भी है वहाँ पे जो कॉस्मेटिक्स बेचती हैं, वेस्टर्न शॉप्स हैं ये, यानी कि जो वेस्टर्न कल्चर से रिलेट करती हैं। फिल्म रोल्स, आपको वहाँ फिल्म रोल्स भी उस समय लोग बेच रहे थे। एंड चॉकलेट, और चॉकलेट होती हैं चॉकलेट ही। तो कुल मिलाकर के ये कहना चाह रहा राइटर कि वहाँ उस मंदिर के पास वो जो गलियाँ थी जो बड़ी नैरोएस्ट थी और बिजिएस्ट थी, वहाँ पर फ्रूट बेच रहे थे लोग, फ्लूट बांसुरी बेच रहे थे जो सेलर्स थे वो, पोस्ट कार्ड बेच रहे थे हॉकर्स वहाँ पे, और जो दुकानें थी उन पे कॉस्मेटिक्स का सामान बिक रहा था, फिल्म रोल्स बिक रही थी, चॉकलेट बिक रही थी, और copper utensils and Nepalese antiques. अब कॉपर के बर्तन यानी कि तांबे के बर्तन बिक रहे थे वहाँ पे, और जो नेपाल की जो प्राचीन पुरातात्विक तात्विक जो होती है यानी कि जो प्राचीन जो सामान था उनका एंशियंट जो आइटम्स थे वो वहाँ पर बिक रहे थे। Film songs blare out from the radios, और ज़ोर ज़ोर से, ब्लेयर आउट का मतलब होता है ज़ोर ज़ोर से बजना, वो जो तो फिल्मों के गाने बज रहे थे रेडियो से तेज़ तेज़ आवाज़ में। कार हॉर्न साउंड, कार जो कार थी उनके हॉर्न के साउंड आ रहा था। बाइसिकल बेल्स रिंग, जो बाइसिकल की घंटियाँ थी, साइकिल की जो घंटी थी वो बज रही थी। स्ट्रे काउज लव, लव का मतलब होता है रंबाना, तो जो आवारा गायें थी वो रंबा रही थी। क्वेश्चनिंगली यानी कि जैसे प्रश्न पूछ रही हूँ, क्वेश्चन कर रही हूँ। एट मोटरसाइकिल्स, मोटरसाइकिल जो वहाँ से जा रही थी, जो शोर कर रही थी, वो तो ऐसा लग रहा था जैसे कि जो गाय हैं रंबाती भी उनसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ। Vendors shout out their wares, और जो वेंडर्स थे, जो फेरी वाले थे, वो अपना सामान जो है चिल्ला चिल्ला करके बेच रहे थे। I indulge myself mindlessly, और राइटर कह रहे हैं I indulge myself mindlessly, मैं लक्ष्यहीन रूप से बाजार का मज़ा उठाता हूँ वहाँ पे, यानी कि मैं वहाँ पर मज़ा उठाता रहा। तो कुल मिलाकर के ये जो राइटर हैं वहाँ पे, ये मस्ती से अपना मार्केट जो है घूम रहे हैं, ये कोई टेंशन नहीं ले रहे, ना अपना दिमाग लगा रहे हैं कि भाई ये चीज़ क्यों हो रही है क्यों नहीं हो रही। और यही होना भी चाहिए, जब आप घूमने के लिए कहीं जाते हैं तो मस्ती से अपना मदमस्त होकर के आप घूमें, और वैसा ही राइटर वहाँ पे करते हैं। Buy a bar of marzipan, bar होता है पीस, तो ये क्या करते हैं, एक मार्जीपन एक स्वीट होती है, तो मार्जीपन वहाँ पर ख़रीदते हैं ये। आ corn on the cob, corn on the cob का मतलब होता है मेज, जिसे हम भुट्टा कहते हैं। रोस्टेड मीन्स क्या होता है, बेक्ड। चारकोल मीन्स कोयला, ब्लेजियर। अब ब्लेजियर क्या होती है, ब्लेजियर मीन्स होती है अंगीठी। ऑन पेवमेंट, और पेवमेंट का मतलब होता है जो पटरी होती है, जिसे हम फुटपाथ बोल देते हैं, ठीक है ना, साइड ऑफ द रोड, जो रोड के साइड साइड में होता है वो होता है पेवमेंट। रब्ड विद सॉल्ट, जिसके ऊपर सॉल्ट लगा रखा था, चिल्ली पाउडर लगा रखा था, एंड लेमन और नींबू, यानी कि जब हम भुट्टा खरीदते हैं तो उसके ऊपर क्या लगा देते हैं, पाउडर लगा देते हैं, कुछ जो मसाला वगैरह होता है, नमक वगैरह लगा देते हैं, लेमन वगैरह लगा देते हैं। तो राइटर क्या करते हैं, राइटर मिठाई खरीदते हैं वहाँ पर, और उसके बाद कोयले की अंगीठी पर भुना हुआ और नमक मिर्च और नींबू लगा मक्के का बूटा खरीदते हैं।
A couple of love story comics, और उस, उसके बाद ये लव स्टोरी की जो कॉमिक्स खरीदते हैं, दो खरीदते हैं, कपल मीन्स दो खरीदते हैं। And even a Reader's Digest, और एक रीडर्स डाइजेस्ट नाम की कोई मैगजीन होती है वो भी खरीदते हैं। All this I wash down with Coca Cola, और जो कुछ भी ये खाते हैं पीते हैं, लाइक मार्जीपन है या फिर जो भुट्टा है, उसको खाने के बाद क्या करते हैं, all this I wash down with Coca Cola and a nauseating orange drink. Nauseating का मतलब होता है सिकनिंग, सिकनिंग का मतलब क्या होता है, जब जी मतलाता है हमारा, ठीक, मितल, जी मितलाता है, sorry. And a nauseating orange drink, और कह रहा है कि फिर मैं एक, एक ऑरेंज ड्रिंक पीता हूँ, and feel much the better for it, और उसके बाद जो है मेरा, अ, मैं बे-, बेटर फील करता हूँ, मुझे अच्छा फील होता है। तो आमतौर पे हम ऐसा करते हैं कि कुछ खा लेते हैं, उसके बाद हम क्या करते हैं, जैसे कोल्ड ड्रिंक वगैरह, सॉफ्ट ड्रिंक वगैरह कुछ पी लेते हैं और जूस वगैरह कुछ पी लेते हैं, वैसा ही राइटर करते हैं और उसके बाद ही फेल्ट बेटर, उनको अच्छा महसूस होता है। I consider what route I should take back home, और उसके बाद अब ये सोच रहे हैं कि अब अपने घर पे जाने के बारे में सोच रहे हैं। तो फिर ये कहते हैं कि I consider, मैं विचार करता हूँ कि, अ, I what route I should take back home, कि मुझे घर वापस किस रास्ते से जाना चाहिए। If I were propelled by enthusiasm, propelled means होता है इंस्पायर्ड होना। If I were propelled by enthusiasm for travel per se, per se का मतलब होता है अपने आप में, ठीक है, अपने आप में ही वो ऐसी बातें कर रहे हैं। I would go by bus and train to Patna, then sail up the Ganges past Banaras to Allahabad, then up the Yamuna past Agra to Delhi. तो देखिए वो कह रहे हैं कि अब थोड़ा सा राइटर जो है अपने आप को थोड़ा एग्जॉस्टेड फील करते हैं, जैसे आगे दे रखा but I am too exhausted, तो वो थोड़ा सा अपने आप को एग्जॉस्टेड यानी कि टायर्ड फील कर रहे हैं। इसलिए कह रहे हैं कि यदि मैं, अ, इंस्पायर्ड होता एंथुजियाज्म से, मीन्स यदि मुझमें जोश बचा होता ट्रैवलिंग का और, तो मैं क्या करता, I would go by bus and train to Patna, तो मैं पटना या तो बस से जाता या फिर मैं ट्रेन से, अ, जाता। Then sail up the Ganges, और उसके बाद मैं नाव से, अ, गंगा, गंगा के रास्ते यात्रा करते हुए बनारस जाता, वहाँ से फिर मैं इलाहाबाद जाता। Then up the Yamuna past Agra to Delhi, और फिर यमुना से आगरा होते हुए मैं दिल्ली जाता। But I am too exhausted, लेकिन अब मैं बहुत ज़्यादा थक चुका हूँ। एंड होम सिक, और मुझे घर की याद आ रही है। Today is the last day of August, आज अगस्त का आखिरी दिन है। Go home I tell myself, और मैं अपने आप से क्या कहता हूँ कि घर चलो। मूव डायरेक्टली टुवर्ड्स होम, अब सीधा बस घर चलो। यानी कि राइटर इतना ज़्यादा थक चुके हैं अपनी जर्नी से, एग्जॉस्टेड हो चुके हैं, टायर्ड हो चुके हैं कि पहले तो उनका प्लान क्या था, पहले उनका प्लान ये था कि वो पटना और पटना जाएँगे ट्रेन से या बस से नेपाल से, और फिर वहाँ से वो गंगा नदी के रास्ते से होते हुए वो कहाँ जाएँगे, बनारस, इलाहाबाद, इलाहाबाद से फिर, फिर वो जाएँगे आगरा, आगरा जो है वो यमुना नदी के किनारे पर है, और फिर वहाँ से वो आगरा से कहाँ पहुँच जाएँगे, दिल्ली। ये उनका रूट था, ये उनकी प्लान भी थी। और लेकिन अब जो ट्रैवलिंग है, जर्नी है, वो उनकी ज़्यादा हो चुकी है, तो वो अपने आप को थोड़ा एग्जॉस्टेड फील करते हैं और उसके बाद वो अपना प्लान चेंज करते हैं, मूड चेंज करते हैं और वो कहते हैं कि बस अब तो दिल ये कह रहा है कि भाई जल्दी से घर चल, क्योंकि घर की याद आ रही है। मूव डायरेक्टली टुवर्ड्स होम, बस अब सीधा घर और कहीं नहीं। I enter a Nepal Airlines office and buy a ticket for tomorrow's flight. मैं नेपाल की जो एयरलाइंस ऑफिस है उसमें जाता हूँ और फिर मैं वहाँ कल की टिकट खरीदता हूँ, जो कल की फ़्लाइट है उसकी मैं टिकट लेता हूँ। I look at the flute seller standing in a corner of the square near the hotel. तो ये फिर देखते हैं कि जो होटल है उसके पास, जिस होटल में ये रुके हुए थे, ये देखते हैं कि वहाँ पर I look at the flute seller standing in a corner, कि वहाँ एक फ्लूट सेलर है जो कोने में खड़ा हुआ है, ऑफ the square, चौराहे के, नियर द होटल, होटल के पास। In his hand is a pole. अब उनका जो हाथ है उसमें क्या है, एक उसने पोल ले रखा है, एक, एक लट है, पोल है, वो उसके हाथ में है। With an attachment at the top from which 50 और 60 बांसुरीज प्रोट्रूड इन ऑल डायरेक्शंस। प्रोट्रूड का मीन्स होता है निकले हुए होना। अब एक बंदा है, एक बांसुरी सेलर है जिसने एक, एक पोल हाथ में ले रखा है और उसके, उस पर उसने क्या है, 50 से 60 बांसुरी लटका रखी है और वो बांसुरी निकली हुई है सभी डायरेक्शन में। लाइक द क्विल्स, कांटों की बाती, ऑफ अ पोर्क्यूपाइन। तो पोर्क्यूपाइन जो शाही होता है उसके, अ, कांटों की बाती उसमें क्या निकली हुई है, वो बांसुरी इधर से उधर सभी डायरेक्शंस में निकली हुई है। From time to time he stands the pole on the ground, selects a flute and plays for a few minutes. तो वो क्या करता है, टाइम टू टाइम, यानी कि बार बार जो है वो उस पोल को कभी ज़मीन पे टिका देता है, कभी उसको उठा लेता है। आमतौर पे जो फ्लूट सेलर्स होते हैं, जो बलून सेलर्स होते हैं, वो यही करते हैं कि कभी वो उठा लेते हैं, कभी उसको रख देते हैं। बलून वाला वेव करने लग जाता है, लोगों को अट्रैक्ट करता है। बांसुरी वाला जो होता है बांसुरी बजाने लग जाता है, वो लोगों को अट्रैक्ट करता है। तो यही कहानी यहाँ पर भी चल रही है। वो बांसुरी वाला क्या कर रहा है, कभी कभार बीच बीच में वो उसको टिका देता है, कभी वो उठा लेता है उसको, और उसके बाद क्या करता है वो, अब selects a flute and plays for a few minutes, और एक, अ, बांसुरी फिर लेता है, वो उसमें से निकालता है, सेलेक्ट करता है और उसके बाद उस बांसुरी को कुछ मिनट्स के लिए यानी कुछ देर के लिए वो बजाता है। The sound rises clearly above the noise of the traffic and the hawkers cries. अब वहाँ पर जो हॉकर्स हैं, फेरी वाले हैं, वो भी अपना सामान बेच रहे हैं, ट्रैफिक भी वहाँ पर चल रहा है, लेकिन जब ये बांसुरी बजाता है तो इसकी जो साउंड है, इसका जो साउंड है वो राइज होता है, उठता है बिल्कुल साफ उन आवाज़ों से, उन शोर शराबे से जो नॉइज़ क्रिएट हो रहा है ट्रैफिक से और हॉकर के क्राइज से, उनसे ऊपर, यानी कि वो, वो साउंड आप क्लियरली वहाँ सुन सकते हो।
ही प्ले स्लोली, वो धीरे धीरे बजाता है। मेडिटेव मेडिटेटिवली, मेडिटेटिवली मीन्स क्या होता है? थॉटफुली, विचार पूर्ण तरीके से। विदाउट एक्सेसिव डिस्प्ले, बिना किसी ज़्यादा दिखावे के। डिस्प्ले मीन्स क्या होता है? शो ऑफ, ठीक है, तो एक्सेसिव मीन्स ज़्यादा, बिना किसी एक्सेसिव शो ऑफ के। He does not shout out his wares, वो चिल्ला कर अपना सामान नहीं बेचता। ओकेजनली, कभी कभार, ही मेक्स अ सेल, वो कभी कभार सामान बेचता है, फिर बीच में कभी कभार वो रुक जाता है। But in a curiously off handed, लेकिन एक अजीब तरीके से, और ऑफ हैंडेड मीन्स होता है थोड़ा केयरलेसली, बेपरवाह तरीके से, तो बड़ा अजीब तरीके से, बेपरवाह तरीके से वे, उसका ये तरीका है, एज if, मानो, this were incidental to his enterprise, कि जैसे अब वो जिस तरीके से बेच रहा है, मतलब एक अजीब से बेपरवाह तरीके से वो उस चीज़ को बेच रहा है, और ऐसा लग रहा है जैसे मानो उसका व्यापार करने का यही तरीका हो, उसका बिजनेस करने का यही तरीका हो, यही उसका सामान बेचने का तरीका हो। Sometimes he breaks off playing to talk to the fruit seller, और कभी कभार वो क्या करता है, अपनी जो बांसुरी है उसको रोक करके वो बीच में चला जाता है। किसके पास? जो फ्रूट सेलर है वहाँ उसके पास चला जाता है, उससे गपशप मारता है, उससे बातें करता है। I imagine, मैं इमेजिन करता हूँ, I imagine, मैं इमेजिन करता हूँ that this has been the pattern of his life for years. और कह रहा है, राइटर कह रहे हैं कि मैं यहाँ पर एक इमेजिन कर रहा हूँ, मैं ये सोच रहा हूँ, कल्पना कर रहा हूँ कि काफ़ी सालों से उसका यही स्टाइल, पैटर्न मीन्स यही स्टाइल उसका रहा है, ये सामान बेचने का या अपना बिजनेस करने का। I find it difficult to tear myself away from the square. तो कह रहा है कि मुझे ये मेरे लिए बड़ा डिफ़िकल्ट काम है कि मैं अपने आप को वहाँ से अलग नहीं कर पा रहा हूँ, उस स्क्वायर से, उस चौराहे से। राइटर इतना ज़्यादा स्पेल बाउंड हो गए हैं, मंत्रमुग्ध हो गए हैं उस बांसुरी से या उस बांसुरी वाले को देख करके, उसके बांसुरी बजाने को देख करके, कि वो अपने आप को स्क्वायर से, उस चौराहे से अलग नहीं कर पा रहे होते हैं। Flute music always does this to me. और वह कह रहा है कि जब जब मैं फ्लूट म्यूजिक सुनता हूँ, यानी कि जब मैं बांसुरी का म्यूजिक सुनता हूँ, मेरे साथ अक्सर ऐसा ही होता है। It is at once the most universal and most particular of sounds. It is at once the most universal, ये सबसे ज़्यादा क्या है, कॉस्मो, जो ये क्या है, यूनिवर्सल क्या होता है कि यूनिवर्सल जो होता है जिसे हम कहते हैं ब्रह्मांड, पूरे ब्रह्मांड में, ठीक है ना, जिसे कॉस्मिक जिसे हम कह सकते हैं। तो ये कह रहा है कि it is at once the most universal and most particular of sounds. तो ये जो बांसुरी का साउंड है, यह जो बांसुरी का साउंड आता है, यह सबसे अधिक सार्वभौमिक, यूनिवर्सल एवं सबसे अधिक पार्टिकुलर, पार्टिकुलर पार्टिकुलर मीन्स क्या होता है, विशेष साउंड है। There is no culture that does not have its flute, ऐसी कोई संस्कृति, ऐसा कोई कल्चर नहीं है जिसकी अपनी फ्लूट ना हो। The read ने, रीड का मतलब होता है जो सरकंडे होते हैं, ठीक है, अ काइंड ऑफ वुड जो होती है, सरकंडे जो होते हैं वो कहलाते हैं रीड। ने का मतलब सरकंडे की बनी हुई बांसुरी। अब बांसुरी के अलग अलग टाइप्स हैं कि किस कैसे कैसे बांसुरी बनती है। रीड ने, द रिकॉर्डर, ये भी एक बांसुरी का ही टाइप है। द जापानीज साकुहाची, ये भी एक बांसुरी है। The deep bansuri of Hindustani classical music, और जो गहरी बांसुरी है भारतीय जो ये क्लासिकल जो म्यूजिक होता है, शास्त्रीय जो संगीत होता है, वो बांसुरी। द क्लियर और breathy flute of South America, और जो बिल्कुल स्पष्ट है और सांस लेती हुई, ठीक है, जो फ्लूट है, बांसुरी है, कहाँ की, साउथ अमेरिका की। तो ये अलग अलग जो कंट्रीज हैं उनकी बांसुरी के बारे में यहाँ पर राइटर जो डिस्क्राइब कर रहे हैं। The high pitched Chinese flutes, और तेज आवाज़ करती हुई किसकी बांसुरी, वो है तेज जो तीखी साउंड करते हैं ना, श्रिल साउंड, हाई पिच जिसकी होती है, वो चाइनीज बांसुरी। तो चाइनीज बांसुरी कैसी है, जो तीखी है, तीखा साउंड देती है, ठीक है, श्रिल साउंड सा। Each has its specific fingering and compass, और जो प्रत्येक बांसुरी है उसका अपना उंगलियों का अलग अंदाज एवं कंपास मीन्स दायरा होता है। It weaves its own association, और प्रत्येक जो बांसुरी होती है उसका अपना अलग संबंध होता है, ठीक है, उसका अलग अपना एसोसिएशन होता है। Yet to hear any flute is it seems to me to be drawn into the commonality of all mankind. Commonality का मतलब होता है साझी बातें, और ड्रॉन का मतलब यहाँ पर क्या है, अट्रैक्ट हो जाना, ठीक है, आकर्षित होना। तो देखिए एक बार फिर पढ़ते हैं। Yet to hear any flute is it seems to me to be drawn into the commonality of all mankind, to be moved by music closest close closest in its phrases and sentences to the human voice. तो राइटर यहाँ पर कह रहे हैं कि फिर भी, येट, येट का मतलब क्या था, फिर भी मेरे विचार से किसी भी बांसुरी को सुनने का अभिप्राय जो है, ठीक है, किसी भी बांसुरी को सुनने का अभिप्राय क्या है, पूरी मानवता के सर्वसाधारण रूप की तरफ आकर्षित होना। मीन्स जो पूरी मानवता है उसके सर्वसाधारण की रूप की तरफ आकर्षित होना। संगीत द्वारा मानवीय आवाज के शब्द समूहों एवं वाक्यों के निकटतम पहुंचना।
Its motive force too is living breath. अब इसकी जो प्रेरणा शक्ति है, मोटिव फोर्स का मतलब क्या है, जो प्रेरणा शक्ति है वो भी जीवित सांस है, ठीक है। Its motive force is living breath, इसकी जो मोटिव फोर्स है यानी कि जो प्रेरणा शक्ति है वो भी क्या है, एक जीवित सांस है। It too needs to pause, इसे भी रुकने की ज़रूरत है, and breath before it can go, और सांस लेने की ज़रूरत है इससे पहले कि ये जाए आगे, यानी कि चले, यानी कि इसको भी चलने से पहले रुकने, रुक कर सांस लेने की ज़रूरत है। That I can be so affected by a few familiar phrases on the bansuri surprises me at first. सबसे पहली चीज़ तो कह रहा है मुझे यही ज़्यादा सरप्राइज कर रही है कि that I can be so affected, कि मैं इतना ज़्यादा प्रभावित हो सकता हूँ by a few familiar phrases, कुछ जो परिचित फ्रेजेज हैं ऑन द बांसुरी, जो बांसुरी की जो कुछ परिचित फ्रेजेज हैं मैं उनसे इतना ज़्यादा प्रभावित हो सकता हूँ। सबसे पहली सरप्राइज हैरानी करने वाली बात तो यही है। For on the previous occasions that I have returned home after a long absence abroad I have hardly noticed such details. क्योंकि कह रहा है कि आज से पहले भी मैं बाहर गया हूँ और काफ़ी दिनों तक मैं बाहर रहा हूँ और उसके बाद जब मैं वापस कभी आया हूँ तो ऐसा मेरे साथ पहले कभी नहीं हुआ कि मैंने इस चीज़ को, इस बांसुरी को आज से पहले कभी इतना मतलब जो और बहुत सारे जो ओकेजन्स मेरी लाइफ में रहे उसमें मैंने इसको इतना ज़्यादा नोटिस किया था जैसा मैं अब करने लग गया हूँ बांसुरी के म्यूजिक को। I have hardly notice such details and certainly have not invested them. Invest का मतलब क्या होता है, प्रदान करना, राइट, एंडो करना। तो वो कह रहे हैं यहाँ पे कि I and certainly have not invested them with the significance I I now do. और इतना इम्पोर्टेंस मैंने उनको पहले कभी नहीं दिया जितना इम्पोर्टेंस जितना मैं इम्पोर्टेंस आज उनको देता हूँ। तो ये चैप्टर था काठमांडू, विक्रम सेठ ने लिखा है, अपनी जर्नी के बारे में डिस्क्रिप्शन दिया है। आई होप ये आपको समझ में आया होगा। चलिए तो मिलते हैं हम लोग एक नए लेक्चर के साथ, एक नए चैप्टर के साथ, एक नए वीडियो में। तब तक के लिए आप खुश रहें, आबाद रहें। Thank you very much for watching this video. Bye bye, see you.